Use of prepositions In, to, into और for आज सम in prepositions का use करना सिखेंगे देखिए in, to, into और for इन्हें क्या बोलते हैं? In यानि की में To यानि के के लिए For यानि की ये भी लिए होता है ठीक है न? और into यानि अंदर ठीक है? In, to, for, into सबसे पहले हम in करेंगे In, in मतलब में ठीक है न? इस में हमारी बहुत इज़त है ठीक है? There is a lot of respect in this In, in आगया न? में इस में In this इस में हमारी बहुत इज़त है There is a lot of respect in this इस में Next है हम बारिश में खड़े है We stand in the rain बारिश में खड़े है In, in the rain Next मुझे काम में अच्छा होना चाहिए ठीक है? तुम्हे काम में अच्छा होना चाहिए You should be good in your work तुम्हे काम में अच्छा होना चाहिए अपने काम में अच्छा होना चाहिए You should be good in your work next bathroom में कौन है में अंदर ठीक है ना में तो who is in the bathroom bathroom में कौन है तो ये in case sentences होते हैं next है to आप देखते हैं to to यानि के लिए लेकिन देखे to सिर्फ के लिए ही यूज नहीं होता जैसे कि हम कहते हैं कि जोई letter लिखते हैं तो to the principle तो to यानि वो letter principle के लिए होता है इसलिए to जहां पे जाना है ठीक है ना और जहां से जाना है वो होता है from जब भी आपको लेटर लिखते हो तो to लिखते हो जहां जाएगा उसका address देते हो और जहां से जाना होता है यहां आप से जाता है तो from लिखते हो, क्यों वो आपसे जाएगा तो from लिखते हो, यानि कि आपका नाम आता है ऐसे ही to का use होता है वह office जा रहा है He is going to office कहीं जा रहा है, जहां जाना है महां का नाम office जाना है उसने, तो office, to office next, उसने अपनी बत्तमीजी के लिए मुझसे माफी मांगी He asked me, यानि मुझसे बोला ठीक है उसे पूछाया फिर to apology, माफी मांगना apology ठीक है, next मैं दिल्ली जा रही हूँ, कहां, जाना, कहां जाना है दिल्ली जाना है, जहां जाना है I am going to Delhi next, वह मुझसे पीछे है ठीक है, he is junior to me पीछे है या छोटा है, कुछ भी हो सकता है ठीक है, he is junior to me पीछे है, मतलब class में पीछे है एक class पीछे है, या एक साल पीछे है ऐसे, ठीक है, he is junior to me वह मुझसे पीछे है या छोटा है तो यह है to का use next हम देते हैं for, for मतलब लिए, किसी के लिए होना, ठीक है, किसी के लिए काम करना, किसी के लिए कुछ लाना, for, for का use होगा, जैसे मैं तुम्हारे लिए आ रही हूँ, किसके लिए, तुम्हारे लिए, for you, I am coming for you, तुम्हारे लिए, जिसके लिए उसके साथ for, ठीक है, next, ये gift हम तुम्हारे लिए लाए हैं तुम्हारे लिए निए for you ठीक है we have brought this gift for you तुम्हारे लिए लाए हैं next हम सिर्फ तुम्हारे लिए हैं या सिर्फ तुम्हारे लिए हैं ठीक है it's only for you या सिर्फ तुम्हारे लिए है it's only for you या it's just for you ठीक है, तुम्हारे लिए है Next, तुं हमेशा अपने भाई के लिए काम करना, किसके के लिए ठीक है, तुम हमेशा अपने भाई, यानि your brother You always work for your brother, तुम्हारे भाई के लिए, ठीक है तो for लगता है Next, into देखें इन का मतलब भी अंदर होता है मैंने बोलता है में इंटू मतलब अंदर ही होता है में अंदर इंटू का मतलब ही अंदर होता है लेकिन अंदर इंटू का मतलब है कि अंदर इसके अंदर होना बिल्कुल अंदर होना वो का इंटू लड़के पूल में तैर रही है यानि क्यों पानी के अंदर तैर रह Next, वैं गुफा के अंदर गया, ठीक है, he went into the cave, into, अंदर गया है उसके. Next, मैंने अपनी किताब बैग में रख दी, के बैग के अंदर रख दी, यानिके, I gave my books into the bag, ठीक है, तो ये into का use होता है. Thank you for watching this video, और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियो के लिए, आप हमारे चैनल, Learn and Grow पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं. Thank you.